Vaidya's kitchen show में आप सबका स्वागत है। आज हम holi special oal की सब्ज़ी और धुसका बनाएँगे। तो ओल और धुसका की रेसिपी हम पहले डाल चुके हैं। आज हम दम ओल बनाएँगे। तो चलिए इसकी रेसिपी हम आपके साथ शेयर करते हैं। ओल आज हम कुकर में बनाएँगे। दम ओल आप कुकर में बना या हांडी में बना सकते हैं। कुकर में हम सरसों का तेल डालेंगे, एक चम्मच पचफोरन डालेंगे और एक तेज़पत्ता डालेंगे। ओल को हम नींबू और नमक डालकर धूप में एक घंटे के लिए रखे थे। अब अच्छे से धो के साफ करके इसे हम फ्राई करेंगे। स्वाद अनुसार हम नमक डालेंगे, एक चम्मच हम हल्दी डालेंगे और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से फ्राई करेंगे। ओल अच्छे से फ्राई होगा तो ये मुंह को नहीं लगेगा। मेरी रेसिपीज पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और ऐसे ही रेसिपीज़ देखने के लिए आप मेरे चैनल से जुड़े रहें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है तो आपका तहे दिल से धन्यवाद। अब ओल फ्राई हो चुका है तो इसमें हम एक कटे हुए प्याज डालेंगे और इसे भी अच्छे से हम फ्राई करेंगे। तीन चम्मच हम ताज़ा दही लेंगे, इसे अच्छे से फेंट लेंगे और दही में हम एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, तीन चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे और इसे अच्छे से फेंट लेंगे। दो प्याज, तीन टमाटर, दो इंच अदरक का टुकड़ा, छः से सात कली लहसुन, तीन से चार हरी मिर्च और एक चम्मच साबुत जीरा पीस कर हम पेस्ट तैयार कर लेंगे। ओल अच्छे से फ्राई हो चुका है तो पीसे हुए मसाले हम डाल देंगे और इसे अच्छे से फ्राई करेंगे। इसमें हम काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे कलर के लिए एक चम्मच। मसाले अच्छे से फ्राई हो चुके हैं तो अब दही का जो मसाला हमने तैयार किया था वो डाल देंगे और इसे भी अच्छे से फ्राई करेंगे और इसे हम लगातार चलाते हुए फ्राई करेंगे ताकि दही फट ना जाए। एक बार आप मेरे तरीके से दम ओल अपने किचन में ज़रूर ट्राई करें। यह खाने में काफ़ी टेस्टी लगती है, बिल्कुल अलग इसका टेस्ट आता है। तो मसाले देखिए अच्छे से फ्राई हो चुके हैं तो इसमें अब हम पानी डाल देंगे। ओल भी हमारा अच्छे से पक चुका है। इसे हम लो टू मीडियम फ्लेम में दम करने के लिए एक सीटी लगाएंगे। अगर रोल आपका नहीं पके तो उसे तीन से चार सीटी आप लगा सकते हैं।
दो गिलास हम पानी डालेंगे। ग्रेवी आप अपने पसंद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक चम्मच हम किचन किंग मसाला डालेंगे। ढक्कन लगाकर अब इसे हम एक सीटी आने तक दम करेंगे। प्रेशर कुकर ठंडा होने के बाद हम ढक्कन हटा लेंगे और स्वादिष्ट दम ओल बनकर तैयार हुआ है। इसे हम धनिया पत्ती से गार्निश कर देंगे। अबर होली में आप दम ओल अपने किचन में ज़रूर बनाएँ। रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अब हम धुसका बनाएँगे। धुसका की रेसिपी हम पहले डाल चुके हैं, एक बार फिर आपके साथ हम शेयर करते हैं। तो एक केजी चावल में आधा केजी चना का दाल भिगोकर हम तीन से चार घंटे के लिए रख दिए थे। इसे पीसकर इसका हम बैटर तैयार कर लेंगे। दो चम्मच हम साबुत जीरा डालेंगे, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। बैटर को हम अच्छे से फेंटेंगे। बैटर ना ज़्यादा गाढ़ी होनी चाहिए ना ज़्यादा पतली होनी चाहिए, तो इसे अच्छे से फेंट लेंगे हम। अगर बैटर गाढ़ी होगी तो धुसका मोटा बनेगा और पतली होगी तो धुसका अच्छे से नहीं बनेगा। तो बैटर का विशेष ध्यान रखें। अगर गाढ़ी हो तो हल्का पानी देके उसे अच्छे से फेंट ले। और आप देख सकते हैं कि धुसका का बैटर इस तरह से होना चाहिए। अब हम कढ़ाई में सरसों तेल गरम करेंगे। धुसका आप जब भी बनाएं सरसों तेल से बनाएं तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और देखिए धुसका कितने अच्छे से फूल रहा है। तो इसे हम पलट लेंगे। धुसका बनाने में आपको तेल का भी ध्यान देना होगा। तेल अगर ज़्यादा गर्म होगा तो धुसका कटोरे के जैसे सिकुड़ जाएंगे। तो बिल्कुल मीडियम फ्लेम में आपको धुसका बनाना है। तेल ज़्यादा गर्म हो जाए तो तेल को थोड़ा ठंडा कर ले और फिर धुसका बनाएं। इन बातों का ध्यान रखेंगे तो आप झारखंड स्पेशल धुसका अपने किचन में अच्छे से बना सकते हैं। देखिए दूसरा धुसका भी हम आपको बनाकर दिखाते हैं। और धुसका कितने अच्छे से फूला आप देख सकते हैं। इसे हम पलट लेंगे। इसे गोल्डन ब्राउन होने तक हम फ्राई कर लेंगे।
झारखंड स्पेशल धुस्का बनकर तैयार है। तो इसे हम तेल से निकाल लेंगे और चलिए दम ओल और धुस्का को हम सर्व करते हैं। स्वादिष्ट धुस्का और दम ओल खाने के लिए तैयार है। तो इसे आप गर्मा गर्म इंजॉय करें। रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ। वीडियो देखने के लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद।